नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ।
लास्ट पार्ट होगा इस वीडियो का, या ये कहें कि ये सीरीज़ का, और वो है कि फ्रेंड्स और फैमिली कैसे हेल्प कर सकते हैं पेशेंट्स की। बहुत मुश्किल होता है फैमिली मेम्बर्स के लिए एक साइकोटिक patient को हैंडल करना, उसके सिम्टम्स को, उसमें आने वाले उतार चढ़ावों को मैनेज करना बेहद मुश्किल होता है। पर कुछ चीज़ें हैं जो वो कर सकते हैं, समझ सकते हैं, ध्यान में रख सकते हैं, जो कि उनको हेल्प कर सकती हैं। कुछ सजेशंस, कुछ ऐसे तरीके आगे बताऊंगा जो कि आपको ध्यान देने जैसे हैं और आप अप्लाई कर सकते हैं ये स्ट्रेटजीज ताकि patient की मदद कर सकें और खुद की भी मदद कर सकें। सबसे पहले patient को सुने और उसे समझने की कोशिश करें। आपका जो patient है वो कुछ कहना चाहता है, कुछ एक्सप्रेस करना चाहता है, अपनी फीलिंग्स, अपनी थॉट्स आपसे शेयर करना चाहता है, इसलिए उसके साथ बहुत ही सपोर्टिव होना ज़रूरी है, उसको सुनना ज़रूरी है, वो क्या कहना चाह रहा है अलग-अलग टाइम पे। उसके साथ बहुत शांत रहना ज़रूरी है। उनके अनुभवों को सुने, समझें, पास्ट के साथ प्रेजेंट का क्या कनेक्शन है उसको जानें और पूछें उनसे कि आप उनकी क्या हेल्प कर सकते हैं। ये सारी वीडियोस जो हैं ये भी आप patient को सुना सकते हैं अगर आप patient की अच्छी हेल्प करना चाहते हैं। बहुत सारा ऐसा ऑनलाइन वीडियोस में सोर्स मिलेगा आपको जो कि patient को खुद भी हेल्प कर सकता है और आपको भी हेल्प कर सकता है। ये सब भी आपको देखना सुनना चाहिए। इंटरनेट पर कोई मटेरियल मौजूद हो उसको पढ़ना भी चाहिए। patient की फीलिंग्स पर फोकस करें, ना कि उसके एक्सपीरियंसेस और ना कि उसके वर्बल एक्सप्रेशंस पर जो कि वो बोल रहा है। वो क्या महसूस कर रहा है उस पर ध्यान दें, बातों पर मत जाएं, वो कर क्या रहा है उस पर मत जाएं, फीलिंग्स पर ध्यान दें। बहुत मुश्किल होता है ये समझना कि जब किसी को हेलुसिनेशन हो रही है तो वो क्या एक्सपीरियंस कर रहा होगा, वो जो डिल्यूजन्स में है वो क्या एक्सपीरियंस करता होगा। बड़ी मुश्किल होती है आसपास के लोगों को ये जानना समझना कि उस patient को ऐसा क्या दिखाई दे रहा है, क्या ऐसा एक्सपीरियंस हो रहा है जो उसके लिए वो सारी चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट हैं। जो आप नहीं देख पा रहे, समझ पा रहे, वो उसको दिखाई दे रहा है, वो उन्हें समझ पा रहा है। बड़ा डिफिकल्ट होता है आसपास के किसी भी व्यक्ति के लिए ऐसे patient के साथ मैनेज करना। तो कई लोग क्या करते हैं, फैमिली मेम्बर्स patient को धिक्कारते हैं, अरे ऐसा कुछ नहीं है, फालतू तुम बोलते रहते हो, अरे ऐसा कुछ नहीं होता है, ऐसे नहीं होता है, किसी को नहीं हो रहा, हमें नहीं हो रहा, तुम्हें क्यों हो रहा है। patient को क्रिटिसाइज़ करेंगे और उसके मेंटल एक्सपीरियंस को डिनाई करेंगे। तो वहीं कुछ पेरेंट्स या फैमिली मेम्बर्स क्या करेंगे, उसे कंफर्म करेंगे, हाँ जो तुम्हें सुनाई दे रही हैं आवाज़ें हमें भी सुनाई दे रही हैं, मैंने भी सुना वो सब। इसे वैलिडेशन नहीं कहते, ये patient के सिम्टम्स को बढ़ा सकता है। जबकि कुछ इस तरह से बोलना चाहिए कि मैं समझ सकती हूँ कि तुम ये जो चीज़ें देख रहे हो या सुन रहे हो ये तुम्हारा एक्सपीरियंस है, तुम्हें कुछ आवाज़ें आ रही हैं, पर मुझे नहीं आती हैं। मेरे लिए ये अनुभव, मेरे लिए एक्सपीरियंस इतना आसान नहीं होता करना, पर मुझे तो नहीं आ रही हैं और तुम्हें क्यों आती हैं इसका भी नहीं पता। पर हाँ, तुम्हारे को जो एक्सपीरियंस होता है उससे तुम बहुत परेशान हो जाते हो, बहुत दुखी हो जाते हो, बहुत टेंशन में आ जाते हो, बहुत डर जाते हो, और ये मैं समझ पाती हूँ।
ये मैं देख पाती हूँ कि क्या हो रहा है तुम्हारे साथ, और मैं जानती हूँ कि ये सब बड़ा डिस्ट्रेसिंग होगा, इसीलिए तुम्हें दवाइयाँ दी जा रही हैं, इसीलिए तुम्हारी हेल्प करने के लिए हम हमेशा तैयार रहते हैं। कुछ इस तरह से आपको पेशेंट से बात करनी होगी कि जहां आप उसके एक्सपीरियंस को समझें, सुने, पर साथ ही उसका ध्यान इलाज पर भी रखें और उसे बताएं कि वो जिस चीज़ से गुजर रहा है उससे बहुत डिस्ट्रेस आता है, उससे बहुत परेशानी होती है। आप वो सब एक्सपीरियंस तो नहीं कर सकते, पर हाँ आप ये ज़रूर मानते हैं कि उसे जो एक्सपीरियंस हो रहा है वो बड़ा भयानक है। इस तरह का एक बीच का रास्ता अपनाना बेहद ज़रूरी होता है। इसीलिए बजाय ये कहने के कि ये कुछ नहीं होता, ये वो पता नहीं क्या फालतू सोचता रहता है या सोचती रहती है, ये सब कहकर ताने मारने, धिक्कारने की बजाय बेहतर है पेशेंट की फीलिंग्स, थॉट्स को फोकस करें। फिर आएगा प्रैक्टिकल हेल्प ऑफर करें। पूछें उससे कि क्या वो आपसे कुछ हेल्प लेना चाहेंगे। जैसे वो कहीं जाने के लिए, कहीं ट्रैवल करने के लिए, जॉब या किसी और जगह विजिट करने के लिए वो आपकी हेल्प ले सकते हैं और आपके साथ जाना पसंद कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें डर लगता है कि कोई उनके पीछे ना हो। तो अपने डिल्यूजन के इम्पैक्ट में वो शायद ज़्यादा सेफ फील कर सकते हैं कि वो आपके साथ जाएं। तो ऐसे में अपनी हेल्प ऑफर करते रहें, पूछते रहें उनसे, उनके लाइफ के डिसीजंस, उनके लाइफ के जो एक्शंस हैं उसमें उनको हेल्प ऑफर करें, जिससे कि उनके लिए अपने सिम्टम से डील करना आसान हो जाए। या अगर पेशेंट को लगता है कि उसकी कंडीशन ख़राब होगी, वो अवॉइडेंट होने की कोशिश करता है, दूर भागने की कोशिश करता है, तो ऐसे में उसकी हेल्प की जाए ताकि वो सामना कर सके लाइफ के चैलेंजेस का और लाइफ के डे टू डे एक्टिविटीज़ का। फिर आएगा कि पेशेंट्स की जो विशेज़ हैं, इच्छाएं हैं, उनकी रिस्पेक्ट करें, उनकी इज्जत करें। हो सकता है लॉजिकली, रैशनली आप जानते हो कि उनके लिए क्या बेस्ट है, क्या नहीं है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं, बिल्कुल हो सकता है ऐसा और होता भी है, पर यहाँ ज़रूरी है कि आप उनकी इच्छाओं की ज़्यादा इज्जत करें, उनके डिसीजंस ना लेने लगें, उनको ना डिक्टेट करें कि ये करो, ये मत करो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो। नहीं, धिक्कारो मत, क्रिटिसाइज मत करो। जो वो करना चाहते हैं, जो वो जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, उसमें उनको सपोर्ट करो, उनको हेल्प करो और सारे डिसीजंस उनके खुद मत लो। पेशेंट को एम्पावर करो, एंकरेज करो कि वो डिसीजंस तो अपने ही ले, पर वो आपका सपोर्ट ले सकता है, ऐसा आप अपनी हेल्प ऑफर करें। इसलिए उनकी विशेज़ को वैलिडेट करें, अलाउ करें उन्हें कि वो करें वो सब जो वो करना चाहते हैं और उसमें आप गाइड कर दें। फिर आएगा फैमिली इंटरवेंशन, मतलब वही फैमिली थेरेपी की बात की कि फैमिली थेरेपी लें, काउंसलिंग लें, सारे फैमिली के लोग पेशेंट के साथ मिलकर किसी फैमिली थेरेपिस्ट से मिलें, जाएं आप किसी फैमिली थेरेपिस्ट के पास, किसी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास, मिलें उनसे और डिस्कस करें कि ये जो डे टू डे लाइफ के चैलेंजेस हैं ये कैसे लिए जाने चाहिए, क्या किया जा सकता है, कितना पेशेंट की हेल्प हो सकती है, कितनी नहीं हो सकती, घर में किस तरह का बर्ताव हो, ये सब पूछा जा सकता है, बात की जा सकती है एक थेरेपिस्ट से। फिर जैसा कि बताया कि क्राइसिस के लिए प्लान बनाकर रखें, प्रैक्टिकल स्ट्रेटजीज क्या हो सकती हैं जब पेशेंट का एपिसोड ट्रिगर हो जाए, पेशेंट ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाए, क्या करना है इसके बारे में पता करके रखें। हॉस्पिटल जाना है, कौन सा ट्रीटमेंट लेना है, दवाइयाँ कैसे बढ़ानी है या नहीं बढ़ानी, डॉक्टर को कंसल्ट कैसे करना है, किस रिहैब सेंटर में एडमिट कराना है, ये सबका प्रैक्टिकल आपको समझ होनी चाहिए, आपके पास प्लान होना चाहिए।
आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि क्या करने में आप सक्षम हैं और क्या करने में सक्षम नहीं हैं, क्या चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं और क्या आपके कंट्रोल में नहीं है, तभी आप क्राइसिस को सही तरह से मैनेज कर सकते हैं। क्योंकि कई लोग बहुत हेल्पलेस फील करते हैं और वो patient के साथ ज़्यादा सख्त हो जाते हैं, बांध देते हैं उन्हें, कमरे में बंद कर देते हैं, मारपीट करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा ज़बरदस्ती करते हैं जिससे कि patient की कंडीशन और वर्स हो जाती है। इसलिए क्राइसिस के टाइम पर कुछ ऐसा करें जिससे आपकी भी मदद हो पाए और patient की भी मदद हो पाए। फिर लास्ट पॉइंट आएगा कि अपने लिए भी सपोर्ट ढूंढें, अपनी भी काउंसलिंग थेरेपी लें। आपको बहुत स्ट्रेस हो सकता है, बहुत परेशानियां हो सकती हैं, बहुत तनाव आ सकता है, आपको भी डिप्रेशन हो सकता है, मेंटल हेल्थ कंडीशन आपकी ख़राब हो सकती है। ऐसे में खुद एक प्रोफेशनल साइकोलॉजिस्ट से जाकर मिलें, बात करें, समझें। और कई बार कोई एक फैमिली मेम्बर तो सारा बर्डन ले रहा होता है, पर बाकी के फैमिली मेम्बर्स उतना एफर्ट नहीं लेते, वो मानते तक नहीं है इन प्रॉब्लम्स को, बीमारियों को। तो ऐसे में और भी स्ट्रेसफुल हो सकता है किसी ऐसे फैमिली मेम्बर के लिए जो इस बीमारी को समझने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसे में अपने डॉक्टर से मिलकर सपोर्ट ज़रूर लें, चाहे दवाइयाँ लें या चाहे थेरेपी लें, किसी ना किसी तरह से अपना स्ट्रेस कम करें। तो ये रही पूरी जानकारी Psychosis के बारे में। काफ़ी लंबी वीडियोस रहीं, ये सारी वीडियोस सीरीज़ में रहीं। उम्मीद है पेशेंट्स को और उनके फैमिली मेम्बर्स को हेल्प करेंगी जानने में Psychosis के बारे में। Psychosis के बारे में वीडियो बनाने का मेन पर्पज़ यही था कि Psychosis एक काफ़ी कॉमन सा टर्म है, लोग बहुत सुनते हैं, जानते हैं, डॉक्टर्स भी यूज़ कर लेते हैं, थेरेपिस्ट भी यूज़ कर लेते हैं, कहीं पढ़ने में भी आ जाता है। तो कई बार कंफ्यूजन होता है कि Psychosis क्या होता है और ये स्किज़ोफ्रेनिया और स्किज़ोअफेक्टिव क्या होते हैं। तो बस थोड़ा सा मैंने यही समझाने की कोशिश की कि Psychosis को कैसे अलग तरह से समझा जाता है। ये कोई एक डिसऑर्डर नहीं है, ये एक पूरी मेंटल हेल्थ कंडीशन है और ये कई सारे डिसऑर्डर्स में एक्सपीरियंस में आती है। और जो मैनेजमेंट स्ट्रेटेजीज बताई वो स्किज़ोफ्रेनिया, स्किज़ोअफेक्टिव, bipolardisorder बहुत सारे पेशेंट्स के लिए हेल्पफुल हो सकती हैं जिनको भी साइकोटिक एक्सपीरियंसेस हो रहे हों। तो वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें और किसी दूसरे व्यक्ति से इसे शेयर भी कर लें। चैनल सब्सक्राइब करके रखें और दूसरी वीडियोस चैनल पर देखते रहें। ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।